अगला प्रैक्टिस सेट नंबर सत्रह है। पहला प्रश्न है कि एक विकास खंड स्तर पर पंचायत समिति होती है। तो विकास खंड स्तर पर पंचायत समिति है, एक प्रशासकीय अधिकरण होता है। ऑप्शन सी सही जवाब होगा। पंचायती राज के तहत पंचायत समिति एक प्रशासकीय अधिकरण है। अलग अलग पंचायत से चुने गए पंचायत समिति के सदस्य प्रखंड स्तर पर अपने में से एक को प्रमुख चुनता है। तो जो बीडीसी मेंबर होते हैं अलग अलग ग्राम पंचायत या जो क्षेत्र पंचायत में बटा होता है, वहाँ से जो है ये लोग होते हैं, उन्हीं बीडीसी में से कोई एक जो है वो चुन लिया जाता है, जो कि पंचायत समिति यानी ब्लॉक स्तर पर जो है वो ब्लॉक का जो है वो प्रतिनिधि करता है। चलिए, भारत में पंचायत राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद के निर्देश के अंतर्गत शुरू की गई थी? तो आर्टिकल होगा चालीस, ऑप्शन बी। गांधी जी का ग्राम स्वराज को राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत अनुच्छेद चालीस के अंतर्गत रखा गया है। अनुच्छेद बत्तीस में तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है और पैंतालीस में चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा की बात करता है और आर्टिकल इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति व्यवस्था बनाए रखने के संबंध में है। तो जितने भी आर्टिकल दिए गए हैं आपसे अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इनको ज़रूर याद रखना, खासकर बत्तीस तो आपसे बार बार पूछ लिया जाता है। उत्तर प्रदेश में तहसील दिवस यानी संपूर्ण समाधान दिवस प्रत्येक माह में कब मनाया जाता है? तो यदि घटना चक्र 2022 एडिशन को आप लोगों ने gram samaj वाली अच्छे से कवर किया होगा, जो 16 चैप्टर का है, तो ये सारे क्वेश्चन आप आसानी से कर ले जाएंगे। तो प्रत्येक माह के प्रथम व तृतीय मंगलवार को। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? Option D Ramganga. Ramganga बांध उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई 128 मीटर यानी 420 फीट है। इस बांध का निर्माण कार्य उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में शुरू हुआ और उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में पूरा हुआ था। यह उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले के कालागढ़ से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सर्वोदय योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था?
ऑप्शन सी जयप्रकाश नारायण। 30 जनवरी 1950 को सर्वोदय योजना का प्रारूप जयप्रकाश नारायण द्वारा तैयार किया गया था। जयप्रकाश नारायण को लोक सेवक यानी लोक नायक के नाम से भी जाना जाता है। सन उन्नीस सौ अट्ठानबे में जयप्रकाश नारायण को मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक परिव्यय किस भाग पर किया जाता था? ऑप्शन डी परिवहन एवं संचार। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक व्यय परिवहन एवं संचार की व्यवस्था पर किया गया। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत में तीन प्रमुख इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई। द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आर्थिक समृद्धि दर लक्ष्य से अधिक नहीं थी? ऑप्शन बी द्वितीय पंचवर्षीय योजना। भारत में योजना के आरंभ से किसी भी पंचवर्षीय योजना में अनाच्छादित कुल वर्षों की संख्या कितनी है? ऑप्शन सी सिक्स। किस पंचवर्षीय योजना अवधि के दौरान सरकार ने वह कृषि नीति बनाई जिसने हरित क्रांति को जन्म दिया? ऑप्शन बी तृतीय योजना। कौन सी पंचवर्षीय? तृतीय। किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य आर्थिक आत्मनिर्भरता था? ऑप्शन डी चतुर्थ। चौथी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य आर्थिक आत्मनिर्भरता था। यह योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर से थर्टी फर्स्ट मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक चला। इस योजना का मॉडल अशोक रुद्र एलन एस मात मॉडल पर था। इस योजना के समय योजना आयोग के उपाध्यक्ष डी आर गाडगिल थे। इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान चौदह वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में भारत सरकार द्वारा भूमिगत नाभिकीय परीक्षण that is smiling Buddha किया गया और परिवार नियोजन कार्यक्रम इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान लागू किया गया। चौथी पंचवर्षीय योजना से ही लियोन्टिफ के आयत आगत निर्गत मॉडल को लागू किया गया। किसे नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है?
ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा, कन्नौज को। कन्नौज को महोदय श्री के नाम से जाना जाता है। हर्षवर्धन की राजधानी कन्नौज थी और कन्नौज गंगा और यमुना के दोआब क्षेत्र में स्थित है। कन्नौज को इत्र नगरी के नाम से भी जाना जाता है। कन्नौज संस्कृत के कान्यकुब्ज शब्द से बना है। भू क्षेत्रफल मापन की अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय इकाई क्या है? ऑप्शन बी होगा हेक्टेयर। हेक्टेयर भू क्षेत्रफल मापन की अंतर्राष्ट्रीय स्तर इकाई है और एक हेक्टेयर बराबर दस हजार वर्ग मीटर है। अगला प्रश्न है कि किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? Option C Jaunpur. Sharqi शासक के अधीन यहाँ हुई सांस्कृतिक उन्नति के कारण जौनपुर को भारत का सिराज कहा जाता था। सूची वन और सूची टू को मिलाना है। स्थान दे रखे हैं और स्मारक या भराग्र अवशेष हैं। तो धमेक स्तूप की अगर बात करोगे तो ये कहाँ पर स्थित है? तो धमेक जो है ये आपका सारनाथ में होगा, जबकि घोषित राम मठ कौशाम्बी में होगा, रामाभर स्तूप कुशीनगर होगा, शहीद महेत श्रावस्ती। तो इस तरह आप मिलाएंगे तो यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ए का टू है और बी का थ्री होगा। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब हो जाएगा। सर्व शिक्षा अभियान निम्नलिखित में से किस आयु वर्ग के लिए है? ऑप्शन डी छः से चौदह आयु वर्ग के सभी बच्चे। सर्व शिक्षा अभियान 2000-2001 ईस्वी में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में प्रारंभ हुआ। इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश के हर बच्चे को शिक्षा देना था। इस योजना का प्रारंभिक लक्ष्य, जो प्राथमिक लक्ष्य है, वो प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकीकरण करना है। इस योजना के तहत छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त एवं निःशुल्क शिक्षा देने की व्यवस्था की गई है। इस योजना का स्लोगन सब पढ़े सब बढ़े हैं। अगला प्रश्न सिक्सटीन नंबर है कि निम्न में से कौन सा एक राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के संबंध में सही नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन्हीं में से आपको सेलेक्ट करना है। तो जो सही कथन नहीं है वो है ऑप्शन यहाँ पर बी कि ग्राम स्तर से जिला स्तर तक प्रकार्यात्मक स्वास्थ्य पद्धति इस कार्यक्रम का केंद्र बिंदु है। यह कथन गलत है। ठीक है, तो याद रख कौन सा।
हाँ, ऑप्शन ए ठीक है। ये कार्यक्रम ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में जो प्रारंभ किया ये यहाँ पर गलत होगा, बाकी बी, सी और डी आपकी सही है। आइए आंसर को देखते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत 12 अप्रैल 2005 ईस्वी में केंद्र सरकार द्वारा की गई। यह योजना केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत आता है। यह योजना दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू की गई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य राष्ट्र की सभी ग्रामीण लोगों, महिलाओं और बच्चों को स्वास्थ्य सेवा प्रदान करना तथा उन्हें स्वस्थ रखना है। पुरापाषाणकालीन स्थल बेलन नदी घाटी का साक्ष्य उत्तर प्रदेश के किस जनपद से प्राप्त हुआ है? बेलन नदी घाटी, तो यह जो साक्ष्य मिलता है वो प्रयागराज होगा, ऑप्शन सी। उत्तर प्रदेश में पुरापाषाणकालीन सभ्यता के साक्ष्य प्रयागराज की बेलन घाटी, चंदौली की चकिया तथा सोनभद्र की सिंगरौली घाटी से प्राप्त हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाणिक स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा, कोलडीवा। कोलडीवा ही एकमात्र ऐसा नवपाषाणिक स्थल है जो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिले में स्थित है, जबकि चिरांद बिहार में है और बुर्जहोम कश्मीर में और पिकली हल कर्नाटक में स्थित है। ज्ञातव्य है कि कोलडीहवा से चावल का प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है, जबकि चिरांद से हड्डी के उपकरण है, बुर्जहोम से गर्तावास और पिकली हल से शंख के ढेर की साक्ष्य जो है और निवास स्थल के साक्ष्य प्राप्त हुई है। तो अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से, तो कोलाडीवा उत्तर प्रदेश से है। ऋषिपत्तन या मृगधाम का आधुनिक नाम क्या है? Option D Sarnath. Rishipattan या मृगदाव सारनाथ को कहा जाता है, जो उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में स्थित है। यहाँ गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। बुद्ध काल में उत्तर प्रदेश में कितने गणराज्य थे? ऑप्शन बी सात। बुद्ध काल में उत्तर प्रदेश की सात मुख्य गणराज्य थे। सातों में पहला जो है वो कपिलवस्तु की शाक्य है, दूसरा सुमसुमार पर्वत, तीसरा हो जाएगा केशपुत्र का कालाम, चौथा है रामग्राम की कोलिए, कुशीनारा के मल्टा है, पावा के मल्ल और पिपत्रुवन के मौर्य। तो ये सातों हैं, याद रखिएगा। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? ऑप्शन ए हथकरघा उद्योग।
इंडिया ब्रांड इक्विटी फंड 2007 के अनुसार हथकरघा उद्योग उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने वाला उद्योग है। यहाँ का हथकरघा उद्योग कृषि के बाद रोजगार उपलब्ध कराने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है और देश के कुल हथकरघा उद्यमियों में एक चौथाई यहीं पाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में हथकरघा सूती वस्त्र के प्रसिद्ध केंद्र मेरठ, देवबंद, धामपुर, सिकंदराबाद, टांडा, गोरखपुर, बाराबंकी, इटावा, अमरोहा, मऊ, मुबारकपुर एवं वाराणसी आदि हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, यहाँ पर सूची को मिलान करना, औद्योगिक संस्थान दे रखे हैं और वो औद्योगिक संस्थान किस नगर में स्थित है यहाँ पर बताना है। पहला दिया है इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री, तो इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री कहाँ पर होगी? रायबरेली में है। ट्रांसफ़र फैक्ट्री, तो ट्रांसफ़र फैक्ट्री झांसी में होगा। और कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ पर? तो कानपुर में। और उर्वरक जो कारखाना है यह फूलपुर। तो इस तरह आप मिलाएंगे तो ए का टू होगा और बी का थ्री होगा, सी का वन होगा। तो इस तरह आपका ऑप्शन जो है वो सी सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वन रिपोर्ट कब से जारी की जा रही है? तो वन रिपोर्ट जैसा कि जानते हैं हर दूसरे साल जारी की जाती है। पहली वन रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी, ऑप्शन बी। वन रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी से जारी की जा रही है। भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान द्वारा द्विवार्षिक चक्र के आधार पर जारी किया जाता है। भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का जो मुख्यालय है वह देहरादून में स्थित है और यह पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अधीन है। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की महिला साक्षरता दर न्यूनतम है? Option A Shravasti. जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़े के अनुसार उत्तर प्रदेश की न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाले जिले क्रमशः श्रावस्ती, फिर बहराइच है, इसके बाद बलरामपुर, फिर बदायूं, फिर रामपुर है। षट सत्रह का अंतिम प्रश्न पच्चीसवां है कि लेखपाल खसरा तैयार करके अगले वर्ष जमा कर देता है, किसके पास जमा करेगा? सही जवाब होगा ऑप्शन बी, रजिस्ट्रार कानूनगो के पास। लेखपाल खसरा तैयार करके अगले वर्ष रजिस्ट्रार कानूनगो के पास जमा कर देता है। तो दोस्तों जैसा कि जानते हैं प्रत्येक सेट के बाद कुछ स्पेशल नोट दिए गए होते हैं, तो आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। प्रमुख मेले दे रखे हैं और लंबाई मापने की विधि है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रैक्टिस सेट नंबर अट्ठारह।
ग्राम शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है? ऑप्शन ए ऋग्वेद। ग्राम शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में ग्राम का उल्लेख तेरह बार मिलता है। ऋग्वेद काल में ग्राम के प्रधान को ग्रामीण कहा गया है और एशिया का सबसे साफ ग्राम मालिनांग है। भारत में कितने प्रकार की फसल ऋतुएं पाई जाती हैं? ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा थ्री। भारत में तीन फसल ऋतुएं पाई जाती हैं, रबी, खरीफ, जायद। बुआई देखोगे तो रबी की जो बुआई है अक्टूबर, नवंबर, जून, जुलाई, मार्च, अप्रैल। कटाई देखोगे तो मार्च, अप्रैल, सितंबर, अक्टूबर, मई, जून। रबी फसल में गेहूं, जौ ये सब प्रकार दिए हैं। खरीफ फसल का तो धान, बाजरा, मक्का, ज्वार, कपास, मूंगफली आदि। जायद में देखेंगे तो खरबूज, तरबूज, ककड़ी एवं खीरा इत्यादि हैं। इस्तिमरारी व्यवस्था किस गवर्नर जनरल की शासनकाल में शुरू हुई थी? इस्तिमरारी व्यवस्था लॉर्ड कॉर्नवालिस, ऑप्शन ए। इस्तिमरारी व्यवस्था को कई अन्य नाम से भी जाना जाता है। अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था, विश्वादारी व्यवस्था, जमींदारी व्यवस्था। अक्सर आपसे एग्जाम में जो पूछा जाता है वो अस्थायी बंदोबस्त पूछ लिया जाता है तो लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में वर्ष उन्नीस सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू किया गया। वो संपूर्ण भूभाग की उन्नीस परसेंट क्षेत्र पर लागू था। इस व्यवस्था के अंतर्गत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दस बटे ग्यारह भाग तथा जमींदार को एक बटे ग्यारह भाग जाता था और यह व्यवस्था बंगाल, बिहार, उड़ीसा तथा बनारस मंडल में लागू कर दिया गया था। अगला प्रश्न जो है वो है सीमांत कृषक किसे कहा जाता है? सीमांत कृषक, तो सीमांत कृषक आप देखे होंगे सेट में पच्चीस बार पूछ लिए होंगे, कई बार पूछे हैं। तो जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले कृषक उनको आप सीमांत कृषक कहोगे। गाय का दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या दिया जाता है? ऑप्शन यहाँ पर यही सही जवाब होगा प्रोलैक्टिन, ऑप्शन ए। देश की अर्थव्यवस्था में कृषि एवं पशुपालन का अहम योगदान है। दुग्ध उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में प्रथम है। दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। गाय को दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रोलैक्टिन दिया जाता है। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना कब लागू की गई है? वर्ष होगा 2020 21 जनवरी। 21 जनवरी 2020 को इस योजना की घोषणा की गई। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के तहत 14 सितंबर 2019 से पहले जितने भी किसान दुर्घटना के शिकार हुए होंगे उन्हें इस योजना के तहत लाभ दिया जाएगा। 18 से 70 वर्ष के कृषकों को बीमा राशि प्रदान की जाएगी। इसके तहत 5 लाख रुपए तक का बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। भारत की आत्मा गांव में बसती है, यह कथन है किसका?
Option D, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ने कहा था कि भारत की आत्मा गांव में बसती है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का 68.8% गांव में निवास करती है। देश की कुल कार्यशील जनसंख्या का बहत्तर दशमलव चार परसेंट ग्रामीण क्षेत्र से आती है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन बी 28 फरवरी। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तत्वाधान में माना जाता है। महान भारतीय वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमन की जन्मदिन यानी 28 फरवरी 1928 को उनका जन्म हुआ था। इसी अवसर पर 28 फरवरी को हर साल मनाया जाता है। सर चंद्रशेखर को 1930 ईस्वी में भौतिक रसायन के क्षेत्र में रमन प्रभाव की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बकरी। Option A Mathura. केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान मथुरा के मखदूमपुर में स्थित है और देश का पहला हाथी अस्पताल मथुरा में खोला गया है। अगला प्रश्न है कि गेहूं की पहली सिंचाई लगभग कितने दिन में करनी चाहिए? जवाब होगा 20 से 25 दिन, ऑप्शन बी। गेहूं की पहली सिंचाई 20 से 25 दिन के अंतराल पर, दूसरी 50 से 55, तीसरी 80 से 85, 100 से 110 चौथी हो जाएगी। और गेहूं के उत्पादन में अपना प्यारा उत्तर प्रदेश पहला स्थान रखता है पूरे भारत में। उत्तर प्रदेश के राजस्व परिषद का प्रशासनिक कार्यालय कहाँ पर स्थित है? प्रशासनिक। Option A Lucknow. Uttar Pradesh के राजस्व परिषद का प्रशासनिक कार्यालय लखनऊ में स्थित है। राजस्व परिषद का सर्वप्रथम जो गठन हुआ है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड वारेन हेस्टिंग के समय में हुआ था, जब ईस्ट इंडिया कंपनी दीवानी का कार्य कर रही थी। भारत के संविधान में जिला शब्द का उल्लेख किस अनुच्छेद में तथा किस संदर्भ में प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब होगा ए, अनुच्छेद 233 जिला न्यायाधीश के संदर्भ में। अनुच्छेद 233 में जिला न्यायाधीश के संदर्भ में जिला शब्द का उल्लेख किया गया है और जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली जो सर्वोच्च संस्था है वह कौन सी है? तो एनडीसी है, national development council. Option C राष्ट्रीय विकास परिषद। राष्ट्रीय विकास परिषद पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना कब हुई है याद रखिएगा, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन है। भारत के प्रधानमंत्री इसकी पदेन अध्यक्ष होते हैं और यह एक गैर सरकारी संस्था है। इसी योजना आयोग का पितामह कहा जाता है। भारत में प्रथम योजना अवकाश कब घोषित किया गया था?
तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद। भारत में प्रथम योजना अवकाश तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद घोषित किया गया और तीसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ तक रही और प्रथम पंच योजना जो आयोग रहा, योजना जो अवकाश रहा है वह छियासठ से उनहत्तर के बीच में रहा है और तीसरी पंचवर्षीय योजना की पूर्णतः सफल हो जाने के कारण अवकाश घोषित किया गया था। नाबार्ड नाबार्ड की जो स्थापना है वो किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी? ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा छठी। नाबार्ड की स्थापना छठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई। और नाबार्ड का फुल फॉर्म याद रखिएगा, National Bank for Agriculture and Rural Development, that is राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। इसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को हुई है। नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ पर है? हेडक्वार्टर मुंबई में है। और वो किस समिति की अनुशंसा सिफारिश पर जो है वो नाबार्ड की स्थापना की गई थी? तो नाम होगा इसी समिति का शिवरामन समिति की सिफारिश पर। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार, तो इसके अनुसार जो है वो आठ हैं, ऑप्शन सी। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। पूर्व में इसका नाम इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट था। किसका नाम? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का, जिसकी स्थापना 1905 ईस्वी में पूसा बिहार में अमेरिकी समाजसेवी मिस्टर हेनरी फिप्स द्वारा की गई थी और वर्तमान में इसका जो मुख्यालय है वह नई दिल्ली में है। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ जो मृदा है वह कौन सी है? ऑप्शन बी जलोढ़ मृदा। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा जलोढ़ मृदा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे अधिक जलोढ़ मृदा ही पाई जाती है। भारत के लगभग तिरालीस प्रतिशत भाग पर इसका विस्तार हुआ है। इसे कछारी मृदा के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन ए बेतवा नदी पर। परीक्षा बांध उत्तर प्रदेश बेतवा नदी पर स्थित है। यह बांध उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में स्थित है और Jhansi Kanpur national highway number 25 से 25 किलोमीटर दूर पर स्थित है। बेतवा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में विंध्य क्षेत्र से होता है। यह यमुना की सहायक नदी है और यह उत्तर प्रदेश में हमीरपुर शहर के पूर्व में यमुना में मिलती है। इसका प्राचीन नाम क्या है? बेत्रवती। फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? फुलहर। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब होगा, उत्तर प्रदेश। फुलहर झील उत्तर प्रदेश राज्य के पीलीभीत जिले में स्थित है। इसी झील से गोमती नदी का उद्गम हुआ है। गोमती नदी के तट पर लखनऊ, जौनपुर आदि शहर स्थित है। गोविंद वल्लभ पंत सागर कहाँ पर अवस्थित है?
ऑप्शन सी सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में। गोविंद वल्लभ पंत सागर सोनभद्र जिले के पिपरी नामक स्थान पर स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। यह रिहंद नदी पर स्थित है। उत्तर प्रदेश में पहली वन नीति कब लाई गई थी? जवाब होगा सही इसका वर्ष उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन ईस्वी में लाई गई थी। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दूसरी वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी में, और इसी नीति के अनुसार राज्य की जो कुल क्षेत्रफल का कितना भाग पर वन होना अनिवार्य बताया जाता है तो वो तैंतीस प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में वन निगम की स्थापना कब की गई? वन निगम 25 नवंबर 1974। उत्तर प्रदेश में वन निगम की स्थापना 25 नवंबर 1974 ईस्वी को की गई। इसकी स्थापना उत्तर प्रदेश वन निगम अधिनियम के तहत किया गया। इसका जो मुख्यालय है वह इंदिरा नगर लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या देश का कितना प्रतिशत है? ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब होगा, सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत। कर्मा नृत्य किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? यदि जिला जी पूछा जाता तो आप सोनभद्र लगाते, एरिया पूछ लिया जा रहा है तो यह मिर्जापुर लगाओगे। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। कर्मा नृत्य उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर सोनभद्र जिले में केवल कोल जनजातियों के स्त्री व पुरुषों द्वारा संयुक्त रूप से किया जाता है। अगला प्रश्न है, सूची सुमेलित करना है, परियोजनाएं दे रखी है और उन परियोजनाओं का उद्देश्य क्या है। पहली परियोजना है स्वजल धारा योजना, तो इसका जो उद्देश्य है वो है ग्रामीण जलापूर्ति है। जल जीवन हरियाली योजना तो वाटर शेड प्रबंध का होगा। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, तो इसका जो संबंध होगा वह ग्रामीण स्वरोजगार से होगा। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क जो होगा वो ग्रामीण संपर्क से बात करेगा। तो इस तरह आप मिलाएंगे तो ए का टू होगा और ए का टू बी का थ्री हो जाएगा। तो इस तरह ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब बन जाएगा। तो 25 प्रश्नों की श्रृंखला आपने कंप्लीट कर लिया। आइए कुछ स्पेशल नोट दिए गए हैं उनको देख लेते हैं। हाँ, तो इस सेट के बाद कोई स्पेशल नोट नहीं है। तो यहाँ तक आपका जो सेट रहा 18 नंबर तक कंप्लीट हो जाता है।